हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। MC Stan लगातार बज में बने हुए हैं जब से उन्होंने बिग बॉस सीजन 16 की ट्रॉफी अपने नाम की है। जहां एक तरफ MC Stan के फैंडम ने उन्हें ट्रॉफी तक पहुंचा दिया, तो वही कुछ लोग ऐसे हैं जो MC Stan को ट्रोल करते रहते हैं और उन्हें अनडिजर्विंग विनर बताते हैं। लेकिन क्या अब आपको पता है कि MC Stan अब एक नेशनल टेलीविजन के शो में आने वाले हैं? जी हां, बिग बॉस सीजन 16 के बाद वो कौन से शो में आकर अपनी सफाई पेश करेंगे, ये यकीनन आप जानना चाहते होंगे। तो गाइज आपको यही कहूंगी, अगर आप लोग हैं मेरे चैनल पर नए तो please guys do subscribe Gossip Town और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर जरूर करिएगा। चलिए बैक टू the मुद्दा आते हैं और आपको साफ साफ सीधी सीधी बात बता देते हैं कि अब MC Stan आने वाले हैं kapil sharma के शो में। जी हाँ, kapil sharma के शो में बतौर गेस्ट MC Stan अब एंट्री लेने वाले हैं और दावा किया जा रहा है कि MC Stan इस शो के सेट पर पहुंच चुके हैं और वो लाल रंग के सूट बूट पहने नजर आए हैं, अपनी वैनिटी वैन से उतरते हुए दिखाई दिए हैं और उन्होंने मीडिया को देखकर काफी सारे पोजेस भी दिए हैं। पी टाउन को यहाँ पर भी वो प्रमोट करना नहीं भूले हैं और इस बार माना जा रहा है कि कपिल के शो में MC Stan जब आएंगे तो जमकर वो तारीफें तो बटोरेंगे और काफी कुछ वो सफाई भी देते नजर आएंगे। यहाँ तक कि वो अपने एक्सपीरियंस को शेयर करेंगे kapil sharma show के मंच पर और फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड है कपिल के शो में MC Stan को देखने के लिए। वैसे मैं आपको बता दूं कि अब MC Stan की सारी की सारी जो उंगलियां हैं वो घी में हैं और वो इसलिए क्योंकि MC Stan के पास अब इंडिया टूर करने का मौका आ चुका है और उसकी शुरुआत पुणे से होगी और उसके बाद वो अलग-अलग जगहों पर जाकर अपने शोज करने वाले हैं। गाइस कैसा लगा आपको मेरा वीडियो बता सकते हैं आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में इस वीडियो में। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए ताजा तरीन गॉसिप्स के लिए Gossip Town.